Unlike fundamental analysis, technical analysis वाले को बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता कि स्टॉक जो है वो ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड। वो सिर्फ उसके पास्ट प्रीवियस जो डेटा होता है जिसमें प्राइस और वॉल्यूम आती है, इन दोनों को मिलाकर सिर्फ उनके बेसिस पर जो है फ्यूचर बिहेवियर के लिए वो ट्रेड कर सकता है। लास्ट वीडियो में हमने Technical Analysis के बारे में थोड़ी सी हमने इंट्रोडक्शन देखी थी और आज की वीडियो में हम Technical Analysis के ऊपर हम थोड़ा सा अंदर डीप में जाते हैं और आज हम उनकी जो चार Technical Analysis के लिए एजम्पशंस होती हैं आज पहले उनको देखते हैं। सबसे पहली एजम्पशन है कि मार्केट जो है सारी चीज़ें जो है ना डिस्काउंट करके चलती हैं। अब कोई चीज़ मुझे पता हो या ना पता हो किसी भी स्टॉक या इंडेक्स से रिलेटेड, लेकिन सारी चीज़ें जो है प्राइस में रिफ्लेक्ट हो जाती हैं। इसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं कि मान लो एक बंदा है जो इनसाइडर है और उसको पता है कि क्वार्टरली रिजल्ट जो है ना काफ़ी अच्छे आने वाले हैं, तो वो क्या करता है, क्वार्टरली रिजल्ट्स आने से पहले जब तक वो इन्फॉर्मेशन पब्लिक को पता चले, उसको तो पता है क्योंकि वो एक इनसाइडर है, तो वो क्या करता है अपनी कंपनी के स्टॉक्स जो है ना वो एक्यूमुलेट करने लग जाता है। अब जब वो एक्यूमुलेशन करेगा तो क्या होगा, प्राइसेस जो है वो उसके बढ़ जाएंगे क्योंकि वो जो स्टॉक परचेज कर रहा है उसकी वजह से प्राइस जो है इंक्रीज होंगे। अब जब प्राइस इंक्रीज होंगे तो वो सारी चीज़ें जो है हमारे को प्राइस के अंदर वैसे ही पता चल जाएगी। जैसे जैसे प्राइस इंक्रीज होता जाएगा तो मुझे लगेगा कि भाई इसमें अंदर, इस स्टॉक के अंदर जो है कुछ अंदर की काम चल रहा है या कुछ, कुछ ऐसा है जिसकी वजह से इस स्टॉक का प्राइस जो है ऊपर जा रहा है। तो सारी चीज़ें जो है मुझे तो नज़र आ गई ना। अब मेरे को चाहे वो चीज़ कि उसके क्वार्टरली रिजल्ट्स अच्छे आएंगे या नहीं आएंगे, ये इसके बारे में मैं कुछ नहीं जानता, बट मुझे प्राइस देखकर पता चल रहा है कि ये स्टॉक जो है ऊपर जा सकता है, तो मैं उस स्टॉक में जो है परचेजिंग कर लूंगा। सेकेंड एजम्पशन है कि how is important then why. इसका मतलब ये हुआ कि Technical Analysis वाले को किसी चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता, खासकर इस चीज़ से कि ये प्राइस जो है वो इंक्रीज क्यों हो रहा है। उसे तो इस चीज़ से मतलब पड़ता है कि जब भी कोई टेक्निकल एनालिस्ट होता है ना, उसको सिर्फ इस चीज़ से फ़र्क होता है कि ये जो प्राइस है, जिस जो भी इंफॉर्मेशन आई है उसके ऊपर प्राइस रिएक्ट कैसे कर रहा है, ना कि किस लिए कर रहा है। तो इसीलिए हमारे को इस स्टेटमेंट में देखने को समझ आता है जो सेकंड मेन एजम्पशन होती है कि मार्केट में ये चीज़ क्यों हो रही है, उससे ज़्यादा बेटर है, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये मार्केट में चीज़ कैसे हो रही है। थर्ड इसकी एजम्पशन होती है कि प्राइस जो है ना ट्रेंड में मूव करता है। सारे जितने भी मेजर मूव्स आते हैं ना मार्केट में वो एक ट्रेंड में आते हैं। अब इसे मैं एक एग्जांपल से समझाऊं कि कोविड में जो हमारे को साढ़े सात हज़ार से अठारह हज़ार की रैली देखने को मिली, वो कोई रातों रात तो नहीं मिली, वो एक फेज़ में चलती गई और उस फेज़ का टाइम था, टाइम ड्यूरेशन जो थी ना वो थी लगभग एक से डेढ़ साल की। तो इसे हम ऐसे समझते हैं कि जब एक ट्रेंड डिफाइन हो जाता है ना तो प्राइस जो है ना उसी ट्रेंड में चलता जाता है। और उसके बाद जैसा कि अभी हम देख सकते हैं कि हमारे को मार्केट में गिरावट देखने को मिल रही है, क्यों? क्योंकि उसका अब हो सकता है कि ट्रेंड जो है वो नेगेटिव हो गया है, अब उसका ट्रेंड जो है बियरिश हो गया, अब उसका डाउन ट्रेंड में आ गई है मार्केट। तो इसीलिए अब जो है प्राइस काफ़ी टाइम से पिछले एक दो महीनों से जो है ना मार्केट में जो प्राइस है, यानी कि निफ्टी या सेंसेक्स या किसी भी स्टॉक का प्राइस देखें ना हम नॉर्मली, तो वो अब इस टाइम जो है वो गिरता ही जा रहा है, फिर वो चाहे एशियन पेंट ही क्यों ना हो या बजाज फाइनेंस जैसी बड़ी कंपनी ही।
और फोर्थ एजम्पशन होती है कि history tends to repeat itself. Technical analysis में प्राइस ना उसी टाइप से रिएक्ट करता है जैसे वो पास्ट में भी रिएक्ट कर चुका होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मार्केट पार्टिसिपेंट जो होते हैं ना, वो भी जब कोई कैसा पैटर्न बनता है ना तो वो उसी टाइप से रिएक्ट करते हैं जैसा अगर वो दो साल पहले या पाँच साल पहले उस टाइप का पैटर्न या उस टाइप की चीज़ हमें देखने को मिली थी ना, तो वैसा ही बिहेवियर जो है उसी पास्ट परफॉर्मेंस के बेसिस पर ना मार्केट में मार्केट पार्टिसिपेंट जो है ना अब उसी टाइप से रिएक्ट करता है, जिसकी वजह से हमारे को फिर से वही सेम चीज़ें यानी कि हिस्ट्री जो है हमारे को दोबारा रिपीट होती हुई नजर आती है। फॉर एग्जाम्पल मार्केट पार्टिसिपेंट जो है ना, जब मार्केट अप ट्रेंड में जा रही होती है ना तो वो उसी टाइप से मतलब कोई भी चीज़ जो है वो बाय करता रहता है इरिस्पेक्टिव ऑफ हाई प्राइसेस, और डाउन ट्रेंड में जब जाती है तो वो सब कुछ बेचने को तैयार बैठा होता है, जिसकी वजह से ह्यूमन रिएक्शन इंश्योर करते हैं कि हिस्ट्री जो है अपने आप को रिपीट दोबारा करती रहे। सो ये थी दोस्तों चार एजम्पशंस जो Technical Analysis के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है। अभी तक अगर आपको किसी भी चीज़ में कोई भी डाउट है ना तो इस चीज़ को ना नोट करते जाओ। देखो सिर्फ ये वीडियो को सुनने से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, आपको उस चीज़ को समझना पड़ेगा। और अगर आपको कोई डाउट या कोई कन्फ्यूजन रहती है ना तो वो पॉइंट जो है नोट करते जाओ। तो इसके लिए आप पेन और रजिस्टर लेकर बैठो और जिस भी पॉइंट में कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है तो वो भी आप नोट डाउन करो, और कोई कन्फ्यूजन या कोई क्वेश्चन रहता है ना तो वो भी आप नोट करके रखो, ताकि अगर आपको वीडियो में वीडियो खत्म होने के बाद वो चीज़ नहीं समझ आती ना तो एटलीस्ट अपने कमेंट्स में अपने क्वेश्चन पूछकर अपनी क्वेरीज जो है वो रिजॉल्व करवा सकते हो। सो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अब यहाँ तक जो है वो चीज़ें समझ आ गई होंगी। So let's move on. Chart और प्राइस पैटर्न्स पर जाएं, बट उससे पहले हम इसके कंपोनेंट्स को समझते हैं। तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट जो कंपोनेंट आता है वो है प्राइस। तो चलिए अब हम इसे इस टाइप से समझते हैं। इंडियन मार्केट की जो टाइमिंग है वो है सवा नौ से लेकर साढ़े तीन बजे तक। तो इस सवा छः घंटे की जो मार्केट सेशन होता है इसमें काफ़ी सारे स्टॉक्स में हर प्राइस पर मिलियंस ऑफ जो है ट्रांजैक्शंस होती हैं। तो क्या अब हमें इस चीज़ की ज़रूरत है कि हमें हर प्राइस पॉइंट जिस भी लेवल पर, जिस भी पॉइंट पर, जिस भी प्राइस पर कोई भी ट्रांजैक्शन हो रही है तो हमें क्या सारे प्राइस पॉइंट्स ट्रैक करने की ज़रूरत है? अगर हम हर ट्रेड को ग्राफ पर प्लॉट करें तो कुछ इस टाइप का ग्राफ जो है हमारे सामने निकल कर आता है। तो क्या अब आप इसमें देख सकते हो कि क्या आप इसमें हर पॉइंट पर, हर प्राइस पर, जिस भी रेट पर ट्रांजैक्शन हो रही है, अब देखो वो एक स्टॉक में भी होती है, काफ़ी सारे स्टॉक्स में होती है, इंडेक्सेस में होती है, तो इतने सारे प्राइस पॉइंट्स को ट्रैक करना काफ़ी मुश्किल, इनफैक्ट इम्पॉसिबल होता है। तो इसके लिए केवल चार मेन पॉइंट्स को जो है समझने की ज़रूरत है। O H L C, O का मतलब होता है ओपन, यानी कि जिस रेट पर, जिस प्राइस पर, मान लो आज मंडे है और मंडे के दिन जब सवा नौ बजे सुबह मार्केट ओपन होती है तो उस दिन वो स्टॉक या इंडेक्स जो है किस रेट पर ओपन हो रहा है, ये होता है हमारा ओपन प्राइस। उसके बाद आता है एच, एच यानी कि हाई। आज के दिन में मान लो वो प्राइस जो था, टाटा मोटर का शेयर जो था वो ओपन हुआ पाँच सौ रुपये पर, लेकिन पूरे दिन के ट्रेडिंग सेशन में जब उसने हाई लगाया, मतलब आज के दिन का उसका हाईएस्ट प्राइस था लगभग साढ़े पाँच सौ रुपये, तो साढ़े पाँच सौ होगी हमारी आज की एच की वैल्यू।
उसके बाद आता है एल। अब आप एच से एल का मतलब समझ ही गए होंगे, तो एल का मतलब होता है लो। तो यानी कि आज के दिन वो जब वो 500 पर ओपन हुआ, 550 का उसने हाई लगाया, तो कुछ आज के दिन में उसने लो भी लगाया होगा। अब या तो वो 500 का भी हो सकता है या 500 से नीचे का भी हो सकता है। तो सपोज हम मान के चलते हैं कि आज के दिन उसने 450 का लो लगाया, तो यानी कि आज का जो लोएस्ट उसका प्राइस पॉइंट था ना, वो होता है हमारी एल की वैल्यू। और उसके बाद आता है क्लोज यानी कि सी। तो इसका मतलब ये होता है कि पूरे दिन में जब वो पूरी ऊपर नीचे की ट्रेडिंग होने के बाद जब साढ़े तीन बजे मार्केट बंद होती है ना, तो उस टाइम वो किस प्राइस पॉइंट पर बंद होती है, ये हमारा डिफाइन करता है कि आज की कैंडल किस कलर की बनेगी। सब तो अभी हम कलर पर बाद में जाते हैं, बट उससे पहले हम क्लोज को समझते हैं कि सपोज हम टाटा मोटर का शेयर लेकर चल रहे हैं, ओपन हुआ हमारा 500 पर, हाई लगाया उसने साढ़े पाँच सौ का, लो लगाया उसने साढ़े चार सौ का, और आज के दिन में इतनी बड़ी वो ट्रेडिंग करने के बाद क्लोज हुआ वो पाँच सौ बीस रुपये का। तो 520 का जो प्राइस आया ना, वो आया हमारा आज का क्लोजिंग प्राइस यानी कि क्लोज की वैल्यू। ऑफ कोर्स अभी हम इसे और अच्छे से डिटेल में समझेंगे भी और इसे प्रैक्टिकली देखेंगे भी। क्लोज प्राइस जो होता है ना, वो काफ़ी ज़्यादा एक तो मार्केट के सेंटीमेंट्स को दिखाता है, तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके अलावा ये अगले दिन के लिए ना रेफरेंस पॉइंट की तरह भी काम करता है। सो आप इन चीज़ों से समझ सकते हो कि क्लोज प्राइस जो है ना, ओपन, हाई और लो के प्राइसेस से ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और काफ़ी ज़्यादा अहमियत भी रखता है मार्केट में। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमें सिर्फ क्लोज प्राइस को ही स्टडी करना है, हमें इन चारों प्राइसेस को स्टडी करना है, जिसके लिए हम यूज़ करने वाले हैं जैपनीज कैंडलस्टिक पैटर्न को। इसके अलावा और भी कई तरह के चार्ट्स होते हैं, जैसे कॉलम चार्ट हो गया, पाई चार्ट हो गया, एरिया चार्ट हो गया, लाइन चार्ट हो गया। और ये सभी पैटर्न्स ना इतने इफेक्टिव नहीं है, क्योंकि Technical Analysis में ये जो जितने भी टाइप के चार्ट्स हैं ना, ये सिर्फ एक प्राइस पॉइंट दिखाते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे को स्टडी करने हैं ये चारों प्राइस पॉइंट्स, तो इसके लिए हमारे को बेस्ट जो सुटेबल पैटर्न आता है ना, बेस्ट सुटेबल जो हमारे पास चार्ट होता है ना, वो होता है कैंडलस्टिक पैटर्न का चार्ट। और अगर आप कैंडलस्टिक्स को बिल्कुल अच्छे से, बिल्कुल बेसिक से समझना चाहते हो कि कैंडल्स क्या होती हैं, किस टाइप से बनती हैं, ओपन हाई लो क्लोज के बाद किस टाइप का कलर बनता है, तो आप जो है इस वीडियो को देख सकते हो। सो, आज के सेशन में हम यहीं तक रखेंगे, लेकिन नेक्स्ट सेशन में ना, नेक्स्ट वीडियो में जो है हम सिंगल कैंडलस्टिक पैटर्न्स को समझने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सिंगल कैंडलस्टिक पैटर्न क्या-क्या होते हैं, किस-किस टाइप के होते हैं, ये सब चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाने वाला हूँ। सो, अगर आपको अभी तक की ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से नीचे दिए बटन पर क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। साथ ही में बने बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जैसे ही इस चैनल पर कोई भी वीडियो, कोई भी इंटरेस्टिंग वीडियो जो है जो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद हो सकती है, जैसे कि ये वाली वीडियो होगी या इस सीरीज में जितनी भी वीडियोज़ आ रही हैं वो सारी वीडियोस अगर आप लोगों के लिए उनमें से कोई भी वीडियो इंपॉर्टेंट होती है तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए और आप किसी भी वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मैं तुषार बुद्धिराजा आपसे लेता हूँ इजाज़त। Bye bye and take care.